नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं soldier technical nursing assistant Brahmapur ARO का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर। तो दोस्तों इस प्रश्न पत्र में नर्सिंग असिस्टेंट में यानी कि 50 प्रश्न होते हैं टोटल, और प्रत्येक प्रश्न जो होता है वो 4 अंक का होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपके लिए 200 अंक का ये पेपर होता है और आपके लिए 80 अंक मिनिमम पास करने के लिए लाने जरूरी होते हैं। ठीक है, तो इस पेज पे यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं दोस्तों। और एक चीज़ और है यहाँ पर सिस्टम ऑफ मार्किंग। यहाँ पर अगर आप दोस्तों एक भी क्वेश्चन गलत करते हैं तो उसके लिए आपका एक क्वेश्चन के लिए एक नंबर जो है वो काटा जाता है। ठीक है, और बाकी कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो हम इसको स्किप करते हैं। अभी चलते हैं दोस्तों हम यहाँ पे अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे हम 1 से 10 तक प्रश्न क्रमांक 1 से 10 तक यहाँ पर दोस्तों जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहले हम जनरल नॉलेज के लिए डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद में हम बाकी सेक्शन भी डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, who was the governor general of India during sepoy mutiny. ठीक है, सैनिक विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? अब सैनिक विद्रोह कब हुआ था जल्दी से बताइए। सैनिक विद्रोह हुआ था दोस्तों 1857 से, जिसके लिए हम भारतीय स्वतंत्रता की पहली क्रांति मानते हैं। और इसकी जो शुरुआत हुई थी दोस्तों वो 1857 में मेरठ से हुई थी। ठीक है, जिसमें मंगल पांडे ने दोस्तों ये विद्रोह की जो है वो शुरुआत की थी। तो यहाँ पर जब वो 1857 ईस्वी की ईस्वी में यहाँ पर दोस्तों जो सैनिक विद्रोह हुआ था उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन है आपके Lord Bentinck, Lord Dalhousie, Lord Cornwallis and Lord Canning. तो क्वेश्चन नंबर 1 का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताया करें। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। Question number 2। Question number 2 है, which ancient king is known as Indian Napoleon. निम्नलिखित में से कौन से प्राचीन राजा भारतीय नेपोलियन के नाम से जाने जाते हैं? ऑप्शन है आपके हर्ष, समुद्रगुप्त, कनिष्क और अशोक। तो क्वेश्चन नंबर 2 का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी समुद्रगुप्त। ठीक है, हम यहाँ पर जल्दी जल्दी आपका समय खराब नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी हो जितना जल्दी हो सकेगा हम आपके लिए यहाँ पर आगे बढ़ते रहेंगे। तो आपके लिए भी अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो जल्दी जल्दी उसमें क्या है कि कमेंट करके और हमें आंसर बताते रहें। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 3, how many countries are the member of ASEAN. ठीक है, एशियन संगठन में कितने देश सदस्य देश शामिल हैं? तो सबसे पहले एशियन के दोस्तों हमारे लिए यहाँ पर आप फुल फॉर्म बता दीजिए और यहाँ पर इसमें कितने सदस्य देश शामिल हैं, साथ ही साथ अगर आपको पता है तो जल्दी से ये भी कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन है आपके 20, 10, 15 या फिर 19। तो क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी 10। ठीक है, एशियन में जो है दोस्तों वो 10 सदस्य देश शामिल हैं।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। और क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों, Kanha national park is situated in which state? Kanha राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? ठीक है, ऑप्शन हैं आपके उत्तर प्रदेश, असम, मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। तो क्वेश्चन नंबर फोर का दोस्तों जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए कि कान्हा राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है और ये किस के लिए प्रसिद्ध है, मतलब किसके लिए जानी जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि कान्हा राष्ट्रीय पार्क जो है वो बाघ के लिए जानी जाती है, इसमें बाघ पाए जाते हैं और ये जो है दोस्तों वो मध्य प्रदेश में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी मध्य प्रदेश, यानी कि एमपी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव। और क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, who was the successor of Shivaji? Shivaji के उत्तराधिकारी कौन थे? ऑप्शन हैं आपके तान्हाजी, संभाजी, बाजीराव और साहूजी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी संभाजी। ठीक है, शिवाजी के जो उत्तराधिकारी थे कौन से, कौन थे? संभाजी थे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आपके पास में किसी भी एआरओ का, किसी भी ट्रेड का कोई भी ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है तो उसके लिए हमें आप जल्दी से हमारे Telegram Group, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसमें आके हमें आप उसको पेपर को शेयर जरूर करें। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number six. Question number six है, Ujjain is situated on the bank of which river? Ujjain किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन हैं आपके नर्मदा, सिप्रा, सोन और महानदी। तो दोस्तों उज्जैन शहर जो है वो कहाँ पर स्थित है, किस नदी के पास में स्थित है? ये है दोस्तों सिप्रा नदी के तट पर स्थित। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन से पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसे ही अमेजिंग क्वेश्चन पेपर की वीडियोस पाने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, who is the head of Indian armed forces? भारतीय सशस्त्र सेनाओं का प्रमुख कौन है? ठीक है, ऑप्शन है आपके सेनाध्यक्ष, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। ठीक है, तो आपको बताना है कि who was the head of Indian armed forces. तो दोस्तों आप सभी को पता ही है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है कि भारतीय सशस्त्र सेनाओं के जो प्रमुख होते हैं यानी कि हेड होते हैं वो राष्ट्रपति होते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, question number eight. Question number eight है आपका, मुस्लिम धार्मिक स्थल मक्का डैश में स्थित है। मुस्लिम का जो धार्मिक स्थल है मक्का, वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है जॉर्डन, इराक, सऊदी अरब और कुवैत। तो क्वेश्चन नंबर एट का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी सऊदी अरबिया। ठीक है, सऊदी अरब में क्या है, मक्का मदीना, मक्का जो है वो स्थित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, which of the following can be recycled. ठीक है, निम्न में से किसको दोबारा उपयोग किया जा सकता है। ठीक है, तो आपको बताना है कि नीचे जो ऑप्शंस दिए गए हैं इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसके लिए हम एक बार ख़राब हो जाए या फिर उसको तोड़ फोड़ के उसको हम दोबारा भी यूज में ला सकते हैं। ऑप्शन है आपके नेचुरल गैस, कोयला, धातुएं और प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक तेल। ठीक है, तो दोस्तों देखिए नेचुरल गैस, कोयला और नेचुरल ऑयल, ये तीनों ऐसे हैं जो एक बार यूज हो गए तो इनको दोबारा कभी भी किसी भी शेप में यूज नहीं कर सकते। ठीक है, अब बचा यहाँ पर मेटल्स। मेटल्स है दोस्तों, इसके लिए हम कई बार यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, कोई भी बर्तन है, कोई भी मेटल है, उसके लिए हम एक चीज़ खराब हो जाती है तो उसको पिघला के दोबारा भी किसी न किसी काम में ले लेते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी मेटल्स। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, और ये सेक्शन ए का लास्ट क्वेश्चन है। उसके बाद में दोस्तों हम आगे के सेक्शन डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टेन है, tax which kings use to collect from the people in Vedic period was called. वैदिक काल में राजाओं द्वारा प्रजा से एकत्रित किया एकत्रित कर को क्या कहा जाता था। ठीक है, ऑप्शन है आपके कर, वर्मन, वाली और विदथा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टेन का दोस्तों आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बाली। ठीक है, उस समय पे जो राजाओं द्वारा प्रजा से कर लिया जाता था उसके लिए दोस्तों क्या बोलते थे, बाली बोला जाता था। ठीक है, तो यहाँ पर सेक्शन ए खत्म हुआ दोस्तों। अभी हम चलेंगे सीधे सेक्शन सी, जहाँ पर आपके ओनली फाइव क्वेश्चन होंगे और वो क्वेश्चन होंगे आपके फिजिक्स के। तो ये है दोस्तों सेक्शन सी, जिसमें हम डिस्कस करेंगे फिजिक्स के 16 से 20 क्वेश्चन, और उसके बाद में हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे इस पेपर का बचा हुआ पार्ट। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा, आवेश डैश का प्रवाह है प्रवाह है। ऑप्शन है आपके प्रोटॉन, कण, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। तो क्वेश्चन नंबर 16 का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 17, विद्युत प्रवाह का घनत्व क्या है? विद्युत प्रवाह का घनत्व क्या है? ऑप्शंस हैं शून्य, अनंत, एक सदिश परिमाण और एक अदिश परिमाण। तो क्वेश्चन नंबर 17 का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका option C a vector quantity, यानी कि एक सदिश परिमाण परिमाण। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर 18, और क्वेश्चन नंबर 18 है हमारा altimeter is use to measures. Altimeter जो है वो किसके लिए मापने के काम में आता है? ऑप्शन है, मैं इस पेपर को आपको इसी क्वेश्चन के लिए मैंने दो दिन पहले एक वीडियो कराई थी, उसमें भी यही पेपर सॉरी यही क्वेश्चन सेम था। अल्टीमीटर किसको मापने के काम में आता है, ठीक है, वो इस तरह से दिया गया था क्वेश्चन। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 के ऑप्शन हैं तापमान, ऊंचाई, गहराई और दाब। तो दोस्तों अल्टीमीटर जो है वो समुद्र तल से ऊंचाई नापने के काम में आता है, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ऊंचाई। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 19, और क्वेश्चन नंबर 19 है हमारा, if the earth had no atmosphere the sky would have looked. अगर पृथ्वी पर कोई वायुमंडल नहीं होता तो आकाश कैसा दिखाई देता है? तो आकाश दिखाई देता है दोस्तों यहाँ पर काला, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, साउंड वेव्स आर, ठीक है, ध्वनि तरंगे हैं, तो ध्वनि तरंगे दोस्तों क्या हैं? क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, इसकी वजह से दोस्तों यहीं पर फिनिश करते हैं। कल इसी वीडियो के आगे के पार्ट लेकर आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार।